Bucha में यहां पर मारे गए एक लोगों की पहचान हो चुकी है। हालांकि Bucha के मेयर का यह भी दावा है कि अब तक शहर में 320 शव ऐसे हैं जो बरामद किए जा चुके हैं, लेकिन यह संख्या अभी कहीं और ज्यादा बढ़ सकती है। मलबे से शवों को निकालने काम जो है वो लगातार जारी है और यह सिलसिला जैसे जैसे बढ़ रहा है वैसे वैसे लाश मिल रही हैं। रूसी सैनिकों ने Bucha में नरसंहार किया है, आम लोगों की टॉर्चर के बाद हत्या की गई, उनके हाथ बंधे हुए शव लगातार बरामद हो रहे हैं। लेकिन ये कहानी सिर्फ Bucha तक की सीमित नहीं है, ये होस्तोमल जाती है, मारियोपोल जाती है और उसके बाद अब Borodyanka भी सामने आती है। अब देखिए, Borodyanka का हमने जिक्र किया तो Bucha के बाद अब आपको ये सामने जो Borodyanka नजर आ रहा है इसका कहानी बताते हैं, क्योंकि यहां से तस्वीरें आई हैं, ये कहा जा रहा है वो आपको हिला सकती हैं। हम आपको बता दें कि मीडिया के लिए कल खुले इस शहर का मंजर जो है वो मौत और मातम की ऐसी दास्तान दिखा रहा है जिसे देखकर रूह कांप जाती है। यहां दावा किया जा रहा है कि हजार से ज्यादा लोगों के मारे जाने की खबर है। भाग खड़ा होने से पहले रूसी फौज ने यहां पर मौत और तबाही का एक ऐसा तांडव किया है जिससे रूह कांप जाए।
ये मंजर देखकर किसका दिल नहीं रोएगा। पुतिन और उनकी सेना ने मानो सारी सीमाएं लांघ दी है। ये तस्वीरें Borodyanka की है। कभी ये हंसते खेलते लोगों का आशियाना था, आज वो बर्बरता का निशाना बनकर रह चुका है। Borodyanka की तस्वीरें अब आई हैं, लेकिन रूस ये अंजाम 31 मार्च तक लिख चुका था। Bucha में कत्लेआम करने के लिए अभी कल ही रूस को यूएनएचआरसी से हटाया गया है। अब Borodyanka की ये तस्वीरें दुनिया का नजरिया एक नए तरीके से बदलेगी। Zelensky चीख चीख कर दुनिया को बता भी चुके हैं कि यहां जो हुआ वो Bucha से भी विभत्स है।
А почались роботи ще й по розбору завалів у Бородянці. Там значно все страшніше, ще більше жертв російських окупантів. А що ж буде, коли світ дізнається всю правду про те, що російські військові наробили в Маріуполі? Там майже на кожній вулиці те, що світ побачив в Бучі та інших містечках Київської області після відходу російських військ. Така ж жорстокість.
दिमाग में है हथियार, हथियार और हथियार।
जिस राष्ट्रपति को कॉमेडियन कहा जा रहा था वो ट्रेजेडी में इस कदर सीना तान कर खड़ा हो गया है कि मौत और मातम भी उसकी आवाम का हौसला नहीं डिगा पा रही है। गौरव सावंत, Borodyanka, आज तक।
देखिए, हौसला भले ही बरकरार हो, लेकिन तस्वीरें अलग कुछ कह रही हैं। Borodyanka में सिर्फ और सिर्फ चारों तरफ बर्बादी बिखरी पड़ी है। वहां पर केवल और केवल आपको मलबा नजर आएगा और इन मलबों को हटाने काम निरंतर जारी है। मलबों के अंदर यह देखने की कोशिश की जा रही है कि क्या कोई जिंदगी ऐसी तो नहीं है जो वहां पर फंसी पड़ी है। Bucha की कहानी सबसे पहले हमने आपको दिखाई थी, अब Borodyanka की कहानी भी सबसे पहले आज तक आपको दिखाएगा। जरा देखिए हमारे संवाददाता गौरव सावंत की ये super exclusive report ground zero से।
आज तक की टीम इस समय यूक्रेन की राजधानी कीव से लगभग 60 किलोमीटर दूर बर्दयांस्क इलाके में है और यहां पर भारी बमबारी में जबरदस्त तबाही मची, अ, 24 फरवरी और 31 मार्च के बीच। लेकिन ये अभी है जब यूक्रेन की का प्रशासन यहां पहुंच पा रहा है और आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये एक रिहायशी बिल्डिंग है और इसमें बहुत भारी नुकसान हुआ है। आज इस बिल्डिंग को, अ, से लोगों को निकालने का प्रयास किया जा रहा है, जैसा आप देख भी सकते हैं। और अभी भी डर इस बात का है कि इस बिल्डिंग के बेसमेंट में या इसके मलबे में अभी भी लोग फंसे हो सकते हैं, लेकिन इससे पहले यहां आना सुरक्षित नहीं था। यहां का रास्ता बारूदी सुरंगों से भरा हुआ है, anti tank mines, anti personnel mines रास्ते भर है और इसीलिए आज जंगल का एक रास्ता काट कर रास्ता निकाला गया है लोगों के लिए आने के लिए। ये कीव से इमरजेंसी टीमें आई हैं जो हर तरफ से न केवल मलबा हटा रही हैं बल्कि जो लोग इस मलबे में फंसे हैं उनको निकालने का प्रयास हो रहा है। और इस तरह की ऐसी कई इमारतें यहां पर बर्दयांस्क में हैं जिनको निशाना बनाया गया। राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की ने एक टीम विशेष तौर पर यहां भेजी है ये पता लगाने के लिए कि किस तरह का नुकसान हुआ है और किस तरह की मदद की आवश्यकता है। इस मलबे में जिंदगी तलाशने का प्रयास इस समय जारी है और एक तरह से इसे कहें तो जिंदगी जीतेगी मौत हारेगी, यही जज्बा लेकर इस समय भी ये हेल्थ केयर वर्कर्स और इमरजेंसी वर्कर्स यहां काम कर रहे हैं। खबर इनको ये मिली है कि इस बिल्डिंग के मलबे से कुछ आवाजें सुनाई दी गई हैं और इसीलिए बाकी हर जगह काम छोड़कर जितने भी कर्मी हैं वो यहां पर भागकर आए हैं और लोगों को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। दो यहां पर एम्बुलेंसेस भी लाई गई हैं, डॉक्टर भी यहां आ गए हैं, ऑक्सीजन का भी प्रबंध किया जा रहा है कि ऑक्सीजन यहां नीचे दी जा सके। और ये तेजी से अब यहां पर खड़े हो गए हैं कि अगर जिस जगह से आवाज आ रही है वहां जा पाएं तो लोगों को बचाने में उन्हें जरूर सहूलियत मिल पाएगी। यहां पर डॉक्टर भी हैं, खाना पानी भी लाया गया है और कहा यह जा रहा है कि इस बिल्डिंग पर एयर स्ट्राइक हुई थी, इसके पास एक और बिल्डिंग पर आ, आ, मिसाइल स्ट्राइक हुई थी और उसमें खासा जानमाल का यहां बर्दयांस्क में नुकसान हुआ था। लेकिन युद्ध समाप्त होने के बाद केवल इसको फिर से खड़ा करने की ये कोशिश नहीं है। अगर लोगों की जान बच सकती है, अगर मलबे में अभी भी लोग दबे हो सकते हैं तो उनको सुरक्षित निकालने का ये प्रयास चल रहा है। कैमरामैन ललित मोहन जोशी के साथ गौरव सावंत, बर्दयांस्क, यूक्रेन, आज तक।
तो आपने देखा बर्बादी और मलबा कैसे वहां नजर आ रहा है। लेकिन इन सब के बीच में हम आपको बता दें कि रूस को मात देने के लिए अमेरिका ने एक नया मोर्चा खोल दिया है। यूक्रेन को बड़े हथियार देने को अमेरिका राजी हो गया है। अमेरिका जल्द ही हथियारों की नई खेप जो है वो यूक्रेन में पहुंचाने वाला है और इसका मतलब यह साफ हो जाता है कि यह युद्ध अभी आगे आने वाले समय में रुकने वाला नहीं है। बातचीत का सिलसिला जो इस्तांबुल में उम्मीद दे रहा था, उन उम्मीदों को नाउम्मीद करते हुए यहां पर ये हथियार पहुंच रहे हैं और ज़ेलेंस्की जो मदद मांग रहे हैं उस मदद से संदेश कि युद्ध आगे भीषण होने वाला है।
हम आपको बता दें कि इस बीच रूस को मात देने के लिए अमेरिका ने नया मोर्चा खोला है। जैसा कि हमने आपको जानकारी दी, बड़े पैमाने पर हथियार देने की बात जो थी उसके लिए राजी हो गया अमेरिका और जल्द ही हथियारों की खेप जो है ये यूक्रेन पहुंचने वाली है। कुल मिलाकर आसान शब्दों में कहें तो युद्ध थमने के कोई आसार नहीं है, बातचीत कहीं पे छूट गई है, यानी दुनिया पर खतरा बरकरार है।
1500 Stinger surface to air missiles, 5000 Javelin anti tank guided missile, 100 switch blade drone. America बड़ी संख्या में हथियार सप्लाई कर रहा है इस समय यूक्रेन को रूस से लड़ाई के लिए। अगर हम स्विच ब्लेड ड्रोन्स की बात की जाए तो लुहांस्क के इलाके में, डोनेस्क के इलाके में यह लड़ाई अब और भीषण होने वाली है और इन ड्रोन्स की बहुत अहम भूमिका है, मानव रहित लड़ाकू विमान की बहुत अहम भूमिका है रूस के हथियार प्रणालियों को देखकर ध्वस्त करने में। Anti tank guided missile Javelin की भूमिका टी बहत्तर टैंक के खिलाफ हम देख ही चुके हैं इरपिन और Bucha के इलाके में। नेटो देशों से हथियारों की मांग की है राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की और विदेश मंत्री कुलेबा ने लगातार कह रहे हैं कि ये लड़ाई अब और भी ज्यादा भीषण होने वाली है। खासतौर पर डॉनबास के इलाके में मारियोपोल पर कब्जे की लड़ाई बहुत भीषण होगी। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जिस तरह की लड़ाई हुई थी उससे ज्यादा भीषण लड़ाई होने का अंदेशा है और इसीलिए नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन देशों से अधिक हथियार की मांग कर रहे हैं इस समय यूक्रेन के राष्ट्रपति और विदेश मंत्री। ये कह रहे हैं कि टी बहत्तर टैंकों की आवश्यकता है। कुछ टैंक चेक रिपब्लिक से आ रहे हैं, इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल्स भी आ रही है, बीएमपी वन आ रही है चेक रिपब्लिक से, बुश मास्टर ऑस्ट्रेलिया से, जैकॉल आर्मर्ड फाइटिंग व्हीकल्स इंग्लैंड से। लेकिन टी बहत्तर टैंक के साथ साथ लड़ाकू विमान भी मांग रहे हैं यूक्रेन के प्रशासन, यूक्रेन के राष्ट्रपति, वो उनको अभी नहीं मिल पा रहे हैं। S three hundred missile defence shield मांग रहे हैं, वो भी अभी नहीं मिल पा रही है। लेकिन अरबों डॉलर की रक्षा प्रणालियां और उपकरण यहां पर भेजे जा रहे हैं क्योंकि अगले दौर की लड़ाई और ज्यादा भीषण होने का अंदेशा है। मारियोपोल में, खरसोन में, ओडेसा में, सी ऑफ अजोव, ब्लैक सी से लेकर मारियोपोल तक, डॉनबास के क्षेत्र तक अब ये लड़ाई बहुत ज्यादा भीषण होगी, ऐसा अंदेशा यूक्रेन को है रूस के खिलाफ लड़ाई के लिए। इसीलिए अब वो ऑफेंसिव वेपन, घातक दूर तक मार करने वाले हथियारों की मांग कर रहा है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन या नेटो देशों से। कैमरामैन ललित मोहन जोशी के साथ गौरव सावंत, कीव, यूक्रेन, आज तक।
तो एक तरफ हथियारों की सप्लाई की जा रही है, वहीं दिलचस्प बात यह भी है कि संयुक्त राष्ट्र में जब यूएनएचआरसी में रूस को बैन करने पर वोटिंग की गई तो 24 देश वहां ऐसे भी थे जो रूस के साथ मजबूती से खड़े दिखाई पड़े। लेकिन इससे पुतिन को ज्यादा राहत नहीं मिल पाई, क्योंकि उनके खिलाफ तकरीबन तकरीबन पूरा यूक्रेन, यूरोप जो था वो यूक्रेन के साथ खड़ा हुआ और उनके खिलाफ चला गया। यूरोपीय संघ ने 543 मिलियन डॉलर की बड़ी सैन्य मदद यूक्रेन को देने की तैयारियां कर ली। उधर हम आपको बता दें, बाइडेन सरकार पर रूस लगातार पाबंदियां लगा रही है। रूस से मोस्ट फेवर्ड दर्जा, देखिए यहां पर आपको ग्राफिक्स नजर आ रहे हैं, छीनने की बात की गई। ऐसा प्रस्ताव संसद में पारित होने के बाद राष्ट्रपति तक यह पहुंच गया है। और इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया भी बख्तरबंद वाहनों का एक जखीरा जो है वो यूक्रेन भेज रहा है। तो तीन बड़े देश और तीन बड़ी जानकारियां, अमेरिका, यूरोपीय संघ 42 अरब की मदद और ऑस्ट्रेलिया बख्तरबंद वाहन, यानी कुल मिलाकर सेना, हथियार, पैसा, साजो सामान सब कुछ यूक्रेन में डाला जा रहा है ताकि लड़ाई जारी रहे।
Aaj Tak HD सबसे तेज, सबसे ज्यादा।